वेलकम टो माई यूट्यूब चैनल तो आज का वीडियो आप सभी इस्टूएंट्स के लिए बहुत ज़दा इंपोर्टेंट है जो लोग भी इस साल दो बार होंगे तो इनका डेट के आओगा किस मन्त में होंगे इस वीडियो में पुरा हमलो आज डेटेल में समझने वाले हैं दखो हुआ क्या कि पिछले साल अब बहुत जल्द हमारे देश में यह प्रपोजल लागू होने वाले हैं अभी 2025 में जब आप लोग बोर्ड एक्जाम देने जाएंगे यानि इस साल आप जब क्लास 10 में जा रहे हो तो अभी यह कंफर्म नहीं है कि आपकी बोर्ड एक्जाम साल में दो बार होंगी या न बहुत जल्द है प्रपोजल है कि इंडिया में अब दो बार बोर्ड एक्जाम सोने स्टार्ट हो जाएंगे लेकिन अभी आपके केस में यह कंफर्म नहीं है कब होगा ठीक है लेकिन अगर हम ऐसा माल लें कि वाइदवे अगर ऐसा एक्जाम होता है तो आप सभी के यह कि आप सब्सक्रान के लगता कि इस बारπό ने स्ट Religomics को सही है करने स्ट खाएंगे अपरिलिए और मई के बीच में खर matters First इन दोनों में से किसी एक exam को देना compulsory है या तो दोनों को दे या दोनों पेपर लिखते हो तो जो आपका best mark होगा जिसमें भी आपका best score आएगा उसी को आपका final result में declare किया जाएगा जैसे आप सभी बच्चों को पता होगा कि हमारे इंडिया में J.E.M.S. का exam होता है तो इस साल में दो बार conduct होता है January and April के मन्त में तो जो भी आपका best performance होता है जिस B.E. paper में उसी को अपना final result मानते हैं तो same as I कुछ आपके 10th and 12th में पेपर दे सकते हो और जिनमें भी आपका performance based होगा उसी के basis पे आपका final result आपको दिया जाएगा यह कुछ proposal आने वाले हैं अभी यह line up है अभी confirm इस पे कुछ भी नहीं है कि यह जो आपका twice a exam in a year यह प्रोग्राम है वो आप बच्चों के लिए यानि जो 2024 and 2025 वाले student है इस session वाले student है उनके लिए यह अभी start होगा की नहीं होगा ऐसा कुछ अभी confirm news नहीं है हाँ as a trial basis कुछ schools में इसको देखा आ सकता है perform किया सकता है as a trial चलेगा भी ठीक है लेकिन आप मानलो जो आपका next session आएगा जो आपके next आपके भाई में आएगे class 9th वाले जब class 10th में होगे उनको इसका मौका दो सकता है कि उनको आप साल में दो बार board exams देने होगे अभी मैंने आपको clarify किया कि compulsory नहीं है दोनों paper देना कोई एक भी आप दे सकते हो बट अगर आप दोनों paper में बैठते हो जो आपके best होंगे best कहलो best best आपका result होगा उसी को आपका final result consider किया जाएगा तो आसा करते हैं वीडियो आप सब्सक्राइब कर लें क्योंकि हमारे इस channel पे बिलकुन नए syllabus के recording class 10th का maths and class 9 का maths आप बच्चों को पढ़ाया जा रहा है thank you